हेलो दोस्तो, कूल टीज़ पे आपका स्वागत है, तो चलिए दोस्तो शुरू करते आज के वीडियो, तो मैं माफी चाती हूँ, दिल से हर्दिक माफी चाती हूँ दोस्तो, क्योंकि मेरा ताबियत बहुत खरब था, तो इसलिए मैंने 5 देज, मतलब 5 दिन से मैंने कोई भी बीमारी हूँ मैं, तो सॉरी, for late मैं वीडियो नहीं कर पाए, जो भी latest information और जो भी आप लोगोंने मेरे चैनल को subscribe करके रखे हो, लेकिन मेरा एक जिम्मेदर ही होता है आप लोगों को वीडियो पहुंचाने का, तो सॉरी दोस्तो, मैं आफी चाती हूँ फिर से, तो हाँ द दोस्तो, तो आपको पता है, एक Redmi Note 5 handset पे एक stable का update आया था, दो घंटा था update और दो घंटे के बाद बो आटमेटिक रोल आउट हो था, लेकिन बो रोल बैक हो गया था, वो सामी बालों ने बो update तो दिया था, लेकिन बो update फिर से बैक ले लिया था, आभी आज बो roll out हो गय तो मैं इसी वीडियो का description पे एक link दूंगी, वो लिखा रहेगा, Redmi Note 5 या Redmi 5 Plus, download ROM, MIUI का 10.2.1.0 का global stable ROM है, 1.4 GB का size है दोस्तों, हाँ दोस्तों, आप जाईए, और जाने के बात वो update कर लिजिए, दूसरा बात मेरा जो सामी का handset था, वो हास से पढ़के वो थोड़ा सा broken हो मतलब damage हो गया वो item, तो मैं अभी तो मैंने बहुत सारा सामी का handset यूज किया है, लेकिन अभी मेरा मन चाहरा है क्या मैं सामी को छोड़के आभी मैं Realme का handset लूँ, तो Realme का एक नया handset आने वाला है Realme 3 Pro, और Realme 3, तो दोनो Realme 3 लेने का मैं बहुत cheap price का, इसलिए Realme 3 नहीं प्लीज कॉमेंट पे आप बताइए, आप लोग जिने, सारे जो लोग आप बोलेंगे, जो handset लेने के लिए मैं बहुत ही handset लूँगी, तो प्लीज दोस्तो थोड़ा से help कर दीजे, मेरा जो स्वामी का set बहुत टूट गया है, और यह जो नया handset है, वो एली का है, एली को ली टीवी वाला, ली मैक्स 2 मैं handset यूज कर रही हूँ, मेरा दूसरा handset था, बहुत पुराना है यह, 16-17,000 में मैंने वो purchase किया थे, वो set, तो हाँ दोस्तो बो स्वामी का Note 5 handset जो था, वो मेरा broken हो गया है, दोस्तो तो मैं चाहूँँगी, मैं एक नया handset लेने के लिए, तो conscience and loser, please आप लोगो, please support कर दीजिए, और मैं बता दीजिए comment section पे, और दोस्तो मैं एक वीडियो बना रही हूँ, वो global stable पे official ROM रिलीस कर दिया है, दोस्तो हाँ आप चाहे तो देख सकते हो, Redmi Note 5 पे रहो दोस्तो, आपको जब भी आप display पे वो click, मतलब description पे जो link रहेगा, आप वो वीडियो पे click करोगे, click करने के बाद आपको यहसा introduction आज आएगा, आपको यह वाला touch करना है, stable वाला, first, stable पे touch करोगे और download कर लोगे, ठीक है, और download करने के बाद कैसे update करना पड़ेगा, यह है, first वाला version MIUI का version 10.2.1.0 का 1.4 GB, Redmi 5 Plus Global, यह stable वाला ROM आप install करना दोस्त दोस्तों, वो अपडेट कर लेना, वो official है, official page है, दोस्तो, Redmi 5 Plus, मतलब Redmi Note 5, Redmi 5 है, Redmi 5 Plus है, तो आप निशिंद रहिए, यह Redmi Note 5 है, इंडिया का, यह Redmi Note 5 है, दोस्तों, आप जाईए, Redmi Note 5 का जो ROM, आप download कर लिजे, और update कर दीजे, reboot हो जाएगा, system handset बहुत smooth हो गया है, और नया security patch है, और Android Pi और Dual 4G 40 अभी तक update नहीं आया है, तो wait कर लिजे, मिल ही जाएगा, इसी महीने पे नहीं मिलेगा, जून जुलाई तक मिल जाएगा दोस्तों, ऐसा ही report आया है, Xiaomi वैलो से, तो हाँ दोस्तों, वीडियो का अच्छा रागा तो like कर देना, और बुरा रागा तो dislike क कर देना, मेरा मन चा रहा है, Realme 3 पो लेने के लिए, तो वो भी लू या ना लू आपका राई, प्लीस बता दीजिए, तो हाँ दोस्तों, वीडियो का अच्छा लागा तो like कर देना, और आप नहीं बांदेगा तो प्लीस चैनल को subscribe कर लेंडे दोस्तों, तो आपको link मिल ज दोस्तों, आप जाईए और download कर लीजिए, फटाफट, ठीक है, तो आप Redmi Note 5 एक हंसे डियूस करते हो, तो आप MIUI का 10.2.1.0 का global stable update कर लीजिए, तो thank you दोस्तों, वीडियो का देखने के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद, जाहिन भारत माता की जाई